ताइवान के राष्ट्रपति के दौरे को लेकर चीन ने अमेरिका को दी धमकी। पैसे के लिए ऑस्ट्रेलियाई अधिकारी चीन गए और अमेरिकी कांग्रेस चीन के जबरन अंग निकालने को रोकने की कोशिश करती है। वो और इस सप्ताह के चाइना न्यूज़ हेडलाइंस में और भी बहुत कुछ। चाइना अनसेंसर्ड में आपका स्वागत है। मैं chris chappell हूँ। ताइवान के लिए यह एक कठिन सप्ताह रहा है। न केवल चीन से सामान्य खतरे के कारण, बल्कि चीन से विशिष्ट खतरे के कारण भी। जब खतरों की बात आती है तो चीन स्पेक्ट्रम पर नहीं है। वे तारांकन स्पेक्ट्रम हैं। ताइवान की लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित राष्ट्रपति त्साई इंग-वेन ने इस सप्ताह ग्वाटेमाला और बेलीज की यात्रा करने के लिए मध्य अमेरिका की यात्रा की, जो वहाँ के अंतिम दो देश हैं जो अभी भी ताइवान को मान्यता देते हैं। मध्य अमेरिका के रास्ते में वो बुधवार को न्यूयॉर्क शहर में उतरते हुए अमेरिका से गुजरी। यह कोई सामान्य बात नहीं है। ताइवान के राष्ट्रपतियों के पास दूसरे गंतव्य के रास्ते में अमेरिका के माध्यम से यात्रा करने की परंपरा है। इन्हें निजी अनौपचारिक यात्राओं के रूप में माना जाता है। ये राष्ट्रपति साई का अमेरिका से सातवां ट्रांजिट है। और अगले हफ़्ते ताइवान वापस जाने के रास्ते में वो लॉस एंजल्स में रुकने और सदन के अमेरिकी अध्यक्ष केविन मैकार्थी से मिलने की योजना बना रही है। लेकिन और इससे किसी को आश्चर्य नहीं होगा जो चीन को नाराज़ करता है। बैठक होने पर चीन ने जवाबी कार्रवाई की धमकी दी। इस बिंदु पर मुझे पूरा यकीन है कि अगर त्साई इंग when wait अल सहित किसी भी प्रमुख अमेरिकी से मिली तो चीनी कम्युनिस्ट पार्टी प्रतिशोध की धमकी देगी। इन धमकियों के बावजूद स्पीकर मैकार्थी के साथ बैठक संभवतः अब भी होगी। राष्ट्रपति त्साई इंग-वेन ने कहा, हम शांत और आश्वस्त हैं, न झुकेंगे और न भड़काएँगे। ज़ाहिर है, ये पर्याप्त उत्तेजना है। कम्युनिस्ट पार्टी के एक प्रवक्ता ने धमकी दी कि चीन सख्ती से जवाबी लड़ाई लड़ेगा। जवाबी हमला? यदि आप लड़ाई शुरू कर रहे हैं तो इसका क्या मतलब है? राष्ट्रपति तसाई के मध्य अमेरिका में होने का कारण ताइवान के सहयोगियों ग्वाटेमाला और बेलीज के नेताओं से मिलना है। यह विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इस सप्ताह होंडुरास देश ने आधिकारिक तौर पर चीन के पक्ष में ताइवान के साथ संबंध तोड़ दिए। क्यों? खैर, होंडुरास ने कोई आधिकारिक कारण नहीं बताया। लेकिन संदर्भ के लिए चीन ने लैटिन अमेरिका में अरबों डॉलर डाले हैं, जिसमें चीनी सरकार के वित्तपोषण में लगभग 300 मिलियन डॉलर के साथ चीनी कंपनी SINOHYDRO द्वारा निर्मित मध्य होंडुरास में एक पनबिजली बाँध परियोजना शामिल है। ताइवान के लिए यह एक बड़ी बाँध समस्या है और होंडुरास के लिए भी, जब वे चीनी बुनियादी ढांचे की गुणवत्ता देखते हैं। यदि वे इतना बुरा बाँध चाहते थे तो उन्हें ऊदबिलावों का साथ देना बेहतर होता। अब वो बाँध समर्थक है। लेकिन ताइवान के लिए एक अच्छी खबर है। सप्ताह के प्रारंभ में चेक गणराज्य के एक प्रतिनिधिमंडल ने व्यापार संबंधों को गहरा करने के लिए ताइवान का दौरा किया।
चेक गणराज्य आधिकारिक तौर पर पीआरसी को एक सच्चे चीन के रूप में मान्यता देता है, जैसा कि उन्नीस सौ उनचास से है जब चेकोस्लोवाकिया एक सोवियत उपग्रह राज्य था। लेकिन वर्तमान चेक नेतृत्व Taiwan के साथ संबंधों को गहरा कर रहा है और विशेष रूप से अपने नए राष्ट्रपति के तहत चीन से वापस खींच रहा है। इस सप्ताह Taiwan में प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करने वाले चेक राजनेता ने कहा, एक सार्वजनिक चेतावनी थी, लेकिन कोई अन्य कार्य नहीं किया गया है। इंतजार। अधिकारियों के साथ सेल्फी, अध्यक्षीय बैठक, दोस्ती मेडल, और चीन से कोई नतीजा नहीं। इससे बस यही पता चलता है कि ccp से बदले की कार्रवाई के बिना आप जितना सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा हासिल कर सकते हैं, खासकर अगर ccp अमेरिका को धमकाने में व्यस्त है। ईमानदारी से कहूं तो वे एक साथ इतने सारे लोगों को धमका रहे हैं, शायद वे पटरी से उतर गए हैं। मैं इस हफ्ते किसके खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने वाला था? अमेरिका? चेक रिपब्लिक? एक्सबॉक्स लाइव पर वो 11 साल का बच्चा जिसने मुझे विनी कहा। मुझे अपने दुश्मनों की एक स्प्रेडशीट रखने की जरूरत है। और ब्रेक के बाद चीन कैसे विदेशी अधिकारियों को प्रभावित करने की कोशिश करता है। वापसी पर स्वागत है। जहां कुछ राजनेता चीन से वापस आ रहे हैं, वहीं अन्य दीवार पर लिखी इबारत को पूरी तरह से नजरअंदाज कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलियाई राज्य विक्टोरिया के premier daniel andrews की तरह उन्होंने अभी अभी चीन के औचक दौरे की घोषणा की। वही चीन जिसके नेता Taiwan का औचक दौरा करने की धमकी दे रहे हैं और जो जातीय अल्पसंख्यकों को यातना शिविरों में डालते हैं, और हाल ही में australia के साथ केवल ये पूछने के लिए व्यापार युद्ध शुरू कर दिया कि कोविड वास्तव में कहां से आया है। हाँ, वो चीन यात्रा करने का एक सही समय लगता है। ये सऊदी अरब द्वारा पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या और उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े करने के बारे में सुनने और सोचने जैसा होगा। मुझे पता है कि मैं इस साल छुट्टी मनाने कहाँ जा रहा हूँ, लेकिन एंड्रूज का कहना है कि उनके राज्य को चीन के साथ व्यापार को गहरा करने की जरूरत है। आप देखें, चीन अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण है। 2022 में हमारा दो तरफा व्यापार उन सभी कोविड झटकों के साथ अभी भी 40 डॉलर बिलियन से अधिक था। ये हमारा सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक भागीदार है। साथ ही विक्टोरिया में लगभग बयालीस हजार चीनी छात्र हैं जो आमतौर पर राज्य के विश्वविद्यालयों में पूर्ण ट्यूशन का भुगतान करते हैं। और आप नहीं चाहते कि वे चीन वापस जाएं। इसलिए नहीं कि चीन लौटने पर वे अपनी स्वतंत्रता खो देंगे, लेकिन क्योंकि विक्टोरिया की लगभग 14 डॉलर बिलियन मूल्य की आर्थिक गतिविधि का अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा क्षेत्र में पता लगाया जा सकता है, तो वास्तव में ऐसा नहीं है कि एंड्रूज को चीन के मानवाधिकारों के हनन या जो भी हो उसकी परवाह नहीं है। ये सिर्फ इतना है कि वो पैसे के बारे में अधिक परवाह करता है। वो सुनिश्चित होना चाहता है कि वो मोर्डोर की अपनी अगली छुट्टी का खर्च वहन कर सके। दुष्ट सौरोन के वापस आने की बात सुनने के बाद उसे लगा कि छुट्टी मनाने के लिए ये सबसे सही जगह है।
इस बीच अमेरिकी राज्य यूटा के सांसदों की चीन यात्रा को लेकर जाँच की जा रही है। इस सप्ताह एसोसिएटेड प्रेस की एक रिपोर्ट के अनुसार 25 यूटा सांसदों के समूहों ने 2007 के बाद से हर दूसरे वर्ष नियमित रूप से चीन की यात्राएँ की। व्यक्तिगत धन का उपयोग करने के बजाय उन्होंने अभियान दान और चीन से आने वाले धन का मिश्रण किया। और जब से ये यात्राएँ शुरू हुई हैं, यूटा के कई सांसदों ने चीन के बारे में अच्छी राय बना ली है। विशेष रूप से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने उनके मॉर्मन विश्वासों और उनकी आशाओं के प्रति अपील की कि एक दिन मॉर्मन चर्च चीन में विस्तार कर सकता है, क्योंकि अगर कोई मॉर्मन चर्च चाहता है तो वह आधिकारिक तौर पर नास्तिक चीनी कम्युनिस्ट पार्टी है। ये किसी ऐसे व्यक्ति पर विश्वास करने जैसा है जो कहता है कि वे एक परिवार बनाना चाहते हैं जब आप उन्हें पुरुष नसबंदी क्लिनिक में मिले। और बदले में स्लैश पूरी तरह से एक सहयोग, यूटा सांसदों ने देरी से कानून बनाया जो बीजिंग को पसंद नहीं आया। निक्स किए गए प्रस्तावों ने अपने कार्यों से नाराजगी व्यक्त की और चीनी सरकार की छवि को बढ़ाने वाले तरीकों से समर्थन व्यक्त किया। जीत जीत की तरह लगता है, सिवाय इसके कि यह मॉर्मन चर्च के लिए एक ठोस हार है जो अभी भी चीन में अवैध है। लेकिन हे, मुझे यकीन है कि अगर आप उनकी मदद करते रहेंगे तो वे अंततः अपनी बात रखेंगे। आंशिक रूप से ccp के प्रभाव वाली गतिविधियों के जवाब में यूटा के एक विधायक ने एक विधेयक का प्रस्ताव किया है जिसके लिए राज्य के अधिकारियों को विदेशी सरकार के उपहारों का खुलासा करने की आवश्यकता होगी। लेकिन किसी कारण से अन्य सांसदों को वो बिल पसंद नहीं आया और समिति में उसकी मृत्यु हो गई। यह शायद इसे उनके डेस्क पर नहीं बनाया। तुम्हें पता है, वहां कोई कमरा नहीं होने के कारण उन पर सभी विदेशी उपहारों के साथ क्या। पिछले सप्ताह xi jinping की रूस यात्रा के मद्देनजर यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने शी को यूक्रेन की यात्रा के लिए आमंत्रित किया है। xi jinping की प्रतिक्रिया थी, मौन। तो क्या वो धमकियों या आमंत्रणों का पालन नहीं करता है? वो बस सबको पढ़ने के लिए छोड़ देता है, चाहे कुछ भी हो। यार, यह आदमी वास्तव में बुरा है। जब पत्रकारों ने हाल ही में बीजिंग में विदेश मंत्रालय की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसके बारे में पूछा, तो प्रवक्ता माओ निंग ने कहा, उनके पास देने के लिए कोई जानकारी नहीं थी, लेकिन ये कि बीजिंग सभी संबंधित पक्षों के साथ संचार बनाए रखता है। और विराम के बाद अमेरिकी कांग्रेस चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को उसके झूठ के लिए बाहर करने के लिए तैयार है। वापसी पर स्वागत है। इस बेवकूफ को याद रखें जिसने एफटीएक्स निवेशकों को 8 अरब डॉलर से धोखा दिया था। ठीक है, सैम बैंकमैन फ्राइड चेहरों के लगभग दर्जन भर आरोपों के अलावा अब उन पर चीन को 40 मिलियन डॉलर की रिश्वत देने का भी आरोप लगाया जा रहा है। 2021 में चीनी कानून प्रवर्तन ने बैंकमैन फ्राइड की कंपनियों में से एक से संबंधित क्रिप्टोकरेंसी परिसंपत्तियों में लगभग एक बिलियन डॉलर जमा कर दिया था। और चीनी अधिकारियों को पैसे को अनफ्रीज करने के लिए समझाने के कई असफल प्रयासों के बाद उन्होंने अंततः सीधे सीधे उन्हें रिश्वत दी। कथित तौर पर US foreign corrupt practice act अमेरिकियों को विदेशी सरकारी अधिकारियों को रिश्वत देने से रोकता है, इसलिए बैंकमैन फ्राइड को पांच साल की अतिरिक्त जेल हो सकती है। उस संभावित 155 साल की जेल में जोड़े जो वो पहले से ही झेल रहा है। और वो बिल्कुल भी परवाह नहीं करेगा, जब तक वे उसे अगली डेढ़ सदी तक शाकाहारी भोजन खिलाते रहेंगे। चीन को घूस देने वाले और आठ अरब डॉलर की धोखाधड़ी करने वाले को हर किसी के समान खाना खाने के लिए मजबूर नहीं करना चाहेंगे। यह अनैतिक होगा। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा ने जबरन अंग निकालने में शामिल चीनी अधिकारियों को दंडित करने वाला विधेयक भारी बहुमत से पारित किया है। नब्बे के दशक से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने लोगों को उनके अंगों के लिए मार डाला है। ये धीमी गति से शुरू हुआ, लेकिन जैसे जैसे तकनीक में सुधार हुआ, शोधकर्ताओं का अनुमान है कि चीन में प्रति वर्ष कम से कम साठ हजार से सौ शून्य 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 जबरन अंग प्रत्यारोपण किए जाते हैं। इसका मतलब है कि चीन में अंगों के लिए कम से कम सैकड़ों, अगर दस लाख से अधिक लोग नहीं तो मारे गए हैं। कुछ समय के लिए पीड़ित मुख्य रूप से फालुन गोंग के अभ्यासी थे, एक आध्यात्मिक अभ्यास जिसे ccp नष्ट करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन तब ccp को एहसास हुआ, लोगों को जेल में यातना क्यों देते हैं जबकि आप उन्हें मार सकते हैं, उनके अंगों को बेच सकते हैं और भारी मुनाफा कमा सकते हैं। हाँ, अपने धर्म को लाने के लिए एकदम सही जगह लगती है। गुड लक, मोमन। आखिरकार ccp अंगों के लिए मुस्लिम उइगरों के पास चली गई, क्योंकि वे अब जेल शिविरों में भी हैं। स्थानीय चीनी अधिकारियों ने उरुमकी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर विशेष अंग परिवहन लेन भी बनाए। टीएसए प्रीचेक प्राप्त करने के लिए मुझे क्या करना पड़ा, ये देखते हुए मुझे ये देखने से नफरत है कि उनकी स्क्रीनिंग प्रक्रिया क्या है। लेकिन आखिरकार अमेरिकी कांग्रेस ने चीनी अंग कटाई पर सार्थक कार्रवाई की है। ये सब उनके घटकों द्वारा दो दशकों से अधिक की पैरवी करने के बाद हुआ। यूएस हाउस ने 2023 के stop forced organ harvesting act को 413 के मुकाबले दो मतों से भारी बहुमत से पारित किया। अमेरिकी सीनेट में एक समान द्विदलीय विधेयक की समीक्षा की जा रही है, जो रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स दोनों द्वारा सहप्रायोजित है। जिस तरह से बिल काम करता है, राष्ट्रपति को कांग्रेस को उन संदिग्धों की एक सूची प्रदान करने की आवश्यकता होगी जिन्होंने अंग कटाई के इरादे से जबरन अंग कटाई या मानव तस्करी में भाग लिया है। सूची में प्रत्येक संदिग्ध के लिए राष्ट्रपति को संपत्ति और वीजा अवरोधक प्रतिबंध लगाने चाहिए। यदि यह बिल कानून बन जाता है तो ये पहला कानून होगा जो वास्तव में विशिष्ट चीनी अधिकारियों को जबरन अंग निकालने में शामिल होने के लिए दंडित कर सकता है। मैं इसके लिए कांग्रेस की सराहना करता हूँ। उस बिल के लिए मतदान करना वास्तव में हिम्मत रखता है। कांग्रेस के वास्तव में कुछ अच्छा करने की बात करते हुए इस सप्ताह उन्होंने चीन के विकासशील देश लेबल को हटाने के लिए एक विधेयक भी पारित किया। दशकों से चीन ने खुद को एक विकासशील देश के रूप में लेबल किया है। विश्व व्यापार संगठन, पेरिस जलवायु समझौते, विश्व बैंक और कई अन्य में खुद को विशेष लाभ दे रहा है। वो चीन के दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होने के बावजूद है। ये कहने जैसा है कि शकील ओ नील को हाई स्कूल टीमों में खेलने की अनुमति दी जानी चाहिए क्योंकि वो अभी भी एक विकासशील किशोर है। इसलिए अब कांग्रेस चीन को धोखा देने से रोकना चाहती है, यहाँ तक कि कानून के साथ भी। हालांकि अमेरिका के पास चीन की स्थिति को विकासशील देश से विकसित देश में एकतरफा रूप से बदलने की शक्ति नहीं होगी। लेकिन अगर बिल कानून बन जाता है, यह अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में चीन की स्थिति को बदलने के लिए अमेरिकी विदेश मंत्री को निर्देशित करेगा और यह ऐसा करने के लिए एक तंत्र का प्रस्ताव करेगा।
अब से चीन जो एक चीज विकसित करेगा वो है अमेरिका के प्रति गुस्सा। चीन के स्पेक्ट्रम पर अमेरिका की पीठ का अनुमान लगाएं। सौभाग्य से वे उन खतरों का पालन करने में महान नहीं हैं। और अब मेरे लिए एक ऐसे दर्शक के सवाल का जवाब देने का समय आ गया है जो चाइना अनसेंसर्ड का सीधे समर्थन करता है। इस शो को जारी रखने में आपकी मदद करने का सबसे अच्छा तरीका पैट्रियन या स्थानीय लोगों के माध्यम से हमें योगदान देना है। आपका योगदान वास्तव में बढ़ता है और वे हमें यहाँ रोशनी रखने की अनुमति देते हैं। और एक फायदे के तौर पर आप मुझसे शो में जवाब देने के लिए सवाल पूछ सकते हैं। आज का सवाल आता है पैट्रियन पर क्यूरी, मैं किसी दिन चीन जाना पसंद करूंगा, लेकिन क्या चीनी भाषा और प्राचीन संस्कृति के लिए मेरे प्यार को मेरी घृणा और ccp के डर के साथ सामंजस्य बिठाने का कोई तरीका है? हाँ, वहाँ है। इसके बजाय Taiwan जाएं। Taiwan चीन है, पूरा चीन हो सकता है अगर यह इन लोगों द्वारा नहीं चलाया गया था। लेकिन ccp की योजनाओं को देखते हुए आप जल्द ही Taiwan का दौरा करना चाह सकते हैं। आपके प्रश्न के लिए धन्यवाद क्यूरी, और उन सभी को धन्यवाद जो क्राउडफंडिंग वेबसाइट पैट्रियन के माध्यम से प्रति एपिसोड एक डॉलर या उससे अधिक का योगदान देकर चाइना अनसेंसर्ड का समर्थन करते हैं या स्थानीय लोगों के माध्यम से हमारा समर्थन करके। मैं chris chappell हूँ। चाइना अनसेंसर्ड देखने के लिए धन्यवाद।